नमस्कार दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे, जहां भी होंगे दोस्तों आपको पता ही चल गया होगा कि भारत में क्या चल रहा है एक बहुत बड़ी खुश खबरी है उन लोगों के लिए जो लोग टीका के खिलाफ हैं जो लोग नहीं लेना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुश खबरी है देखे, यह हर किसी के मर्जी के उपर निर्भर करता है आपकी इच्छा पी निर्भर करता है कि आप टीका को लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं लेकिन भारत में कुछ ऐसा हो रहा है, कि जबरदस्ती हो रही है, कुछ ऐसी situation क्रिएट की जा रही है, कि आप नोकरी नहीं कर सकते, आपको एकदम ही बाइकोट कर दिया जा रहा है, मतलब ऐसी मजबूरियां आपके सामने रख दी जा रही हैं, कि आपको वो टीका लेना पड जबरदस्ती हुई थी, डॉक्टरों और पुलिस ने काफी जबरदस्ती की उसके उपर बिना उसको बताये कि उस टीके के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं उसे, उस पे जबरदस्ती की गई और उसने जो है जज्जमेंट की गुहार की, लेश ओजा जी ने पेटिशन फाइ जाएगा, अगर जबरदस्ती लगाया गया तो वो एक क्राइम माना जाएगा, आप उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं जैसे कि उस कैदी ने लिया और अगर आपको टीका लगाया जा रहा है बिना उसका साइड इफेक्ट बताये तो भी ये एक बहुत-बड़ा क्राइम ह जिस तरह से उस कैदी ने 5 करोड रुपे का दावा किया आप लोग भी कर सकते हैं तो ये एक सबक है हम सबके लिए सब ही लोगों के लिए जितने भारतिया हैं जो नहीं चाहते हैं लगवाना उनके लिए आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है ये कि अग आप लोग उसको प्रिंट करके अपने पास रखिए अगर आपके काम पर अगर आप आप अफिस में जाते हैं और वहां पर आप से कहा जाता है जबर्दस्ती कि भाई आपने टीका नहीं लिया तो आप काम नहीं करेंगे आप कोट सेलरी नहीं मिलेगी आप उनको ये जज्जमेंट दिखाईए और बोलिए कि आप बहुत बड़ी मुसीबत में फास सकते हैं ठीक है और उसके खिलाफ ये एक्शन लिया गया और सुप्रीम कोट ने ये भी बोला है कि ये टीका जो लगाया जा रहा है इसका कोई नहीं है कि ये पूरी तरह से कारगर है इसलिए अगर इसका दूसरा डोज कोई ना लेना चाहे तो उसको जबरदस्ती नहीं की जा सकती है मतलब अगर आपने पहला डोज ले लिया है और दूसरा डोज आप नहीं लेना चाहते है तो ये आपकी इच्छा पे पूरी तरह से निर्वर करता है यह आपके उपर है वैसे भी आपको बता दे भारत में लगभग लगभग 70-80% लोग जो है वो इम्मुन हो चुके हैं Supreme Court ने बहुत बड़ी पावर जो है वो जनता के हाथ में दे दी है Supreme Court ने ये भी फैसला लागू किया है कि अगर टीका लगाने के बाद किसी की मृति हो जाती है तो Section 302 लगा करके जिसने वो टीका लगाया है उस व्यक्ति को उन पर मर्डर का चार्ज लगेगा So अब जो है ये बिना मर्जी के नहीं लगवा सकते कोई आप जबरदस्ती नहीं कर सकता चाहे वो डॉक्टर हो चाहे वो पुलिस हो चाहे कोई भी हो अब आपकी पूरी पूरी इच्छा है आप अपने इच्छा के मालिक खुद है So अब कोई डरने की ज़रुवत नहीं है कहानी यहां पे आके बिल्कुल शान्त हो जाती है So अब आप लोग निडर हो करके रहिए निश्चिन्त हो करके रहिए खुश रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए मिलती हूँ नेक्स वीडियो में Take care, love you all, good bye